अनावश्यक चिंताओं में उलझना जीवन के अमूल्य समय को नष्ट करना है, इसलिए तनाव राहत होकर अपना कर्म करते रहना चाहिए। गीता के अनुसार अध्याय और इक्कीसवें श्लोक में उन्होंने अर्जुन को समझाया है। पहला, वर्तमान का आनंद लो। अतीत और भविष्य की चिंता करने के बजाय वर्तमान का आनंद लो, क्योंकि जो होना है वो तो होकर ही रहेगा, जो होता है अच्छा ही होता है। दूसरा, आत्मभाव में रहना ही मुक्ति है। पद, प्रतिष्ठा, धर्म, स्त्री या पुरुष हम नहीं हैं और ना ही यह शरीर हम हैं। अग्नि, जल, वायु, पृथ्वी और आकाश से बना शरीर इसी में मिल जाएगा, लेकिन आत्मा स्थिर है। ये न कभी मरती है, ना ही उसका कभी जन्म होता है। आत्मभाव में रहना ही मुक्ति है। तीसरा, परिवर्तन संसार का नियम है, इसलिए सुख दुख, लाभ हानि, जय पराजय, मान अपमान आदि में भेदों में एक भाव में स्थिति रहकर हम जीवन का आनंद ले सकते हैं। चौथा, क्रोध शत्रु है। क्रोध से भ्रम पैदा होता है, भ्रम से बुद्धि विचलित होती है, इससे स्मृति का नाश होता है और इस प्रकार व्यक्ति का पतन होने लगता है। क्रोध, काम वासना और भय हमारे शत्रु हैं। पांचवा, ईश्वर के प्रति समर्पण। खुद को ईश्वर के लिए समर्पित कर दो, फिर वो हमारी रक्षा करेंगे और हम दुख, भय, चिंता, शोक और बंधन से मुक्त हो जाएंगे। छठा, नज़रिए को शुद्ध रखें। हम अपने देखने के नज़रिए को शुद्ध करना होगा। ज्ञान व कर्म को एक रूप में देखने से हमारा नज़रिया बदल जाएगा। सातवां, मन को शांत रखें। अशांत मन को शांत रखने के लिए अभ्यास और वैराग्य को पक्का करना नितांत आवश्यक है, अन्यथा अनियंत्रित मन हमारा शत्रु बन जाएगा। आठवां, कर्म से पहले विचार करें। कोई भी कर्म करने से पहले जरूर सोचना चाहिए कि उसका फल भी हमें ही भोगना है। अपना काम करें। किसी और का काम पूर्णता से करने से कहीं अच्छा है कि हम अपना ही काम करें, भले ही वो अपूर्ण क्यों न हो। दसवां, समता का भाव। सभी के प्रति समता का भाव सभी कर्मों में कुशलता और दुख रूपी संसार से वियोग का नाम योग है। श्री कृष्ण ने अर्जुन को पूरा ज्ञान देने के बावजूद यह स्वतंत्रता भी दी थी कि वह स्वविवेक से निर्णय ले और कार्य करे। उन्होंने परिश्रम नहीं, स्व आश्रित होने का आह्वान कर व्यक्ति को स्वावलंबी व आत्मनिर्भर बनाने का संदेश दिया था। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। पसंद आया रहेगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए। बोलो जय श्री कृष्णा।